हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ये थर्माकोल वाली सीट है जो इसमें मैंने मिट्टी डाल रखी है और ये टीले वाली वो बढ़िया मिट्टी है जिसमें अच्छे से बीज उग जाते हैं और ये मिट्टी ठंडी रहती है और पानी काफ़ी टाइम तक सोखे रखती है। ये वो थर्माकोल सीट है फ्रेंड्स और ये इस से कवर की हुई है जिसमें मैं ये मिट्टी डाल दी और अब मैं इसमें ये रात भर मैंने धनिए को भिगोए रखा था, जिसको भिगने के बाद देखो ये इस तरह से हो जाता है। तो कुछ इसकी वैसे एक बीज की दो फाड़ कर ले सारे धनिए की और फिर इसको भिगोएँ और एक दिन या दो दिन आप इसको भिगोए रखें और फिर बाद में इसको बीज दें। तो ये उपलों की जो राख है, जो मैं इस, ये फंगिसाइड का काम करता है तो मैं इस राख को इस धनिए में मिलाऊँगी। और अच्छी तरह से इसको फ्रेंड्स मिलाने के बाद देखो ये कुछ इस तरह से हो जाते हैं। तो इसको फिर अब मिट्टी में इस तरह से डाल देते हैं। और इस तरह से डालने से फ्रेंड्स ये राख मैंने इसके अंदर, बीज के अंदर क्यों मिलाई? क्योंकि हमें ऑर्गेनिक धनिया चाहिए तो इसलिए मैंने कोई फंगीसाइड केमिकल वाला जो आता है वो मैंने नहीं डाला तो इसकी जगह मैंने ये राख डाली है। तो ये उसका काम करेगी। तो इस तरह से ये अपने बीज दें और ऊपर सूखी राख डाल दें ताकि ये कोई बीज ऊपर दिखाई ना दे और पानी डालने के बाद ये बाहर ना निकले। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये मैंने धनिया उगा दिया और इसको मैं छाया में रखूँगी। दो तीन दिन तो मैं इसको छाया में रखूँगी, फिर मैं इसको धूप में रख दूँगी। आधी धूप और आधी छाया मिलती रहेगी और ये जल्दी उग जाएगा। वैसे ये भिगोने के बाद जल्दी उग जाता है और वैसे हम लगाते हैं तो इसको इक्कीस बाईस दिन लग ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो कैसी लगी लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप भी धनिया उगाएँ। इस टाइम धनिया बाज़ार में बहुत महँगा मिलता है तो इसको आप घर भर धनिया उगा लें ताकि ऑर्गेनिक धनिया हमें मिले। बाय।